तो आज संडे है और आज पूरे राजस्तान में COVID-19 यानि कि करोना की वज़े से कर्फ्यू लगा पड़ा है तो हमने सोचा कि क्यों ना इस संडे का यूज हम लोग ऐसे लोकेशन पर जाकर करें तो आज हम लोग ऐसे लोकेशन कवर करने वाले हैं जिनके बारे में आप लोगों ने बहुत कम सुना होगा पहली बात तो सुना ही नहीं होगा क्योंकि हम लोग ऐसे लोकेशन पर जा रहे हैं जहाँ पर बहुत कम लोग रहे हैं इन सब में मेरी हेल्प की अमीर भाई ने तो आज हम लोग पहुंचे हैं एक ऐसे लोकेशन पर जहां पर बना हुआ है एक ट्री हाउस और इस ट्री हाउस को देख कर आपस एक ही बात कहेंगे कि काश ये ट्री हाउस मेरा होता क्योंकि ये ट्री हाउस सच में बहुत ही सुंदर बनाया गया है खेतों के पीचों बीच ये जो ट्री हाउस है गर्मियों के दिन इतना सुकून बरा है इसकी आप कलपना ही नहीं कर सकते और इसके जो ओनर है वो मंडावा हवेली के भी ओनर है और इनसे हम बाचित करेंगे बाद में लेकिन फैले हम देखेंगे अंदर से इसी ट्री हाउस को तो अभी आप लोग देखे सकते हैं कि ये जो ट्री हाउस है वो अंदर से कैसे बना हुआ है ये चारों तरफ से हवादार यानि कि राजस्तान की गर्मी में अगर ऐसा ट्री हाउस आपके पास हो तो आप लोग बस एक ही बात कहेंगे कि हाँ हम राजस्तान में बड़े ही आराम से और खुशी-खुशी रह सकते हैं और ये जो ट्री हाउस है इसके अंदर आपको सारी की सारी फैसलिटी देखने को मिलेगी और इस ट्री हाउस की जो छट है उसके उपर की साइड गोबर का लेप किया गया और जो नीचे की तरफ आप देख रहे हैं जाली नुमा ये रसियों को बून-बून कर बनाया गया और इसके अंदर अज़ेस्ट फैन और लाइट की विवस्ता पानी की विवस्ता ये सब कुछ आपको इस छोटे से ट्री हाउस में देखने को मिलेगे पूरा का पूरा ये पेड के साथ अटेच किया हुआ है और ये जो ट्री हाउस बनाया गया वो सच में बहुत ही सुन्दर है तो आप लोग भी बस इस ट्री हाउस को देख सकते हैं कि ये कितना सुन्दर बना हुआ है और इनके जो ओनर है मतलब कि इनकी खुद की बहुत बड़ी मंडाव में हावाई लिए लेकिन ये अपने फ्री टाइम में इस चोटे से ट्री हाउस में रहना पसंद करते हैं क्योंकि यहाँ पर आकर आप लोग एक सुकून की जिन्दी जी सकते हैं तो इसलिए आज मैं आमीर भाई के साथ और उनके ब्रादर के साथ यहाँ पर इस ट्री हाउस को एक्स्प्लोर करने आया हूँ तो आप लोग भी बस इस ट्री हाउस को देखिए और अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब इस चैनल को चुनूब करें तो फिलाल आप लोग देख रहे हैं इसी ट्री हाउस को और इसके बारे में जानते हैं हम अंकल जी से कि यह किस तरज़िए यह कि तरज़िए नहीं है इस पर बनाया गया हो और कैसे बनाये इन्होंने वैसे अमीर भाई ने मुझे पताया इस ट्री हाउस के बारे में कि कई न्यू चैनल वाले भी अंकल जी से इंट्रिव्यू लेने के लिए आज चुके हैं इस ट्री हाउस के लिए तो चलो हम भी चानते हैं इस ट्री हाउस क यह लिए माइन है अठा बनाई है और यह लारियल के रश्यों से बनाया हुआ है जारों और एक पाइप लगी हुई है जिसके छेद है जो उससे बूंद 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 सारी रश्या है वो भीग जाती है गर्मी में फुप ठंडियों आप परकृतिक नजदेक रहने के तो अंकल जी का जो ट्री हाउस है वो सच में बहुती सुंदर और बहुती आराम दाइक है और यह जो खेतों के बीच में इन्होंने जो जिन्दगी चुनी है वो सच में बहुती अच्छी है तो फिलाल यह ट्री हाउस देखने के बाद अब हम लोग पहुंचे हैं अमीर भ हालत कैसी है वैसे बाहर से अगर इस हवाईली को देखें तो इसकी हालत बहुत ही घस्ता हुई पड़ी है और फिलाल आप लोग यहां पर देखिए महात्मा गांधी का चर्खा बहुत सालों पुराना होगा लेकिन कितने साल पुराना है मुझे नहीं बता तो फिलाल आप लोग मिलिए आमीर भाई से यह हमारे आमीर सर जो मैं आज विस्टिंग करवाने के लिए आये हैं तो फिलाल अभी इस हवेली में हम तीन जने हैं मैं आमीर और शरी भाई तो अभी हम इसी हवेली को अंदर से देख रहे हैं और अंदर आते ही हमें जो देखने को मिला वो ये कि इस हवेली की देख रेक ना मातर है लेकिन फिर भी इसकी जो कंडिशन वो काफी अच्छी है क्योंकि बिना देख रेक के भी ये बहुत सो साल पुरानी हवेली अभी भी एकदम सही की सही पड़ी है और यहाँ पर आके जो मुझे सबसे मतलब चोकानी वाली चीज देखने को मिली वो है कि यहाँ पर बहुत सी जगा मार्बल का काम भी किया गया इसके अलावा यहाँ पर जो कलर किया गया है उस कलर को अगर मैं कंपेरिजन करूँ आज के हमारे जो एशियन पेंट नेरो लेक इनसे अगर कंपेरिजन करूँ तो मैं कहूंगा कि उनका रंग फिका पड़ जाएगा और यहाँ पर किये हुए कलर को देखकर आप लोग को ऐसा लगएगा कि यह जो कलर है वो बहुत कम साल पहले ही किया होगा और अगर आज हम अपने घर पर कलर करते हैं तो हर साल एक नया कलर करना पड़ता है लेकिन यह जो इन हवेलियों के उपर कलर किया गया यह बहुत सो सालों पुराना कलर है और यह अभी भी जो का त्यो पड़ा है तो फिलाल इस हवेली को अंदर से देखने के बाद अब हम लोग पहुंच गए हैं च्छत के उपर और यहां से आप लोग देख सकते हैं पूरा का पूरा मंडावा सीटी तो मंडावा शहर जो आप अभी देखी रहे हैं कि यहां के जितने भी घर है वो बहुत सो साल पुराने हैं और अभी शरीफ भाई को मिल गई है च्छत के उपर पतंग तो शरीफ भाई हमारे उड़ा रहे हैं पतंग और यह पतंग अभी मरी हुई हालत में लेकिन फिर भी हम चीज बहुत अच्छी लगी और वो यह कि इस हवेली के अंदर स्पेस बहुत जादा है तो हवेली को अच्छे से देखने के बाद अब हम लोग जा रहे हैं घर की और फिलाल आप लोग देखी पा रहे हैं कि यह जो लोकेशन है हमने हमारे पुराने मंडावा के वीडियो लोक्स में दिखाई चुके हैं कि यहां पर बहुत से वालीवुड मुवी का शूट हो चुका है और यह जो लोकेशन है वो बहुत ज़्यादा फेमस है पिके के वो नई वाले शौट के लिए तो अगर जिसको याद है कि पिके का कौन सा शूट यहां पर हुआ था वो कमें सारे राजस्तान में कौवीड की वज़े से जादा जो केस बढ़ रहे हैं उसकी वज़े से संडे है वो कर्ष्यू रखा गया है और इसी वज़े से जितनी भी शौप है वो सारी की सारी मंगल हुई पढ़ी है लेकिन फिर भी आप लोग देख सकते हैं कि कुछ-कुछ दु पर पहुंच गए हैं तो फिलाल आप लोग देखी सकते हैं कि मेडिकल के अलावा यहां पर कई दुकानों के सामने यहां की जो शौप की पर है वो आपको दिखाई देंगे और यह हमारी रुद्रा आउटविट जहां पर मैं बहुत सी बार जब भाई शौप पर नहीं होत अच विट्व व्मलास हुआ तो मारकेट से सीधा मैं जा रहा हूँ लाइबरेरी आमेर भाई के साथ हो और यहां पर अमीर ब्हाई ने मुझे लिब भाई च्छोड दिया और यहां पर आते ही मुझे मिला सिर्पराइज क्योंकि यहां पर मेरी कजन शिच्टर मेरी मौसी और मेरी मा यानि मेरी नानी मा यहाँ पर सब लोग आए गुए थे तो आप लोगों को आज का हमारा यह जो वीडियो व्लोग है कैसा लगा लाइक, शेयर और कमेंट करके जरूर बताना